ये मनुवादी जो इनको भड़का रहे हैं, जब इनकी औरतों को उठा के जो है, जैसे मणिपुर में एक पुलिस सिपाही की जो है औरत को उठा के और नग्न घुमाया गया और सिपाही जो है देश की सेवा कर, कर पाया, लेकिन अपनी पत्नी की नहीं कर पाया। यही हाल इन एम पी एम एल ओ का भी होने वाला है। जो नग्न घुमा रहे हो, जो गैंग रेप करते हो, ये तुम जो है स्वर्णवादी लोग हो, तुम मनुवादी लोग हो, इसीलिए तुम्हें कोई सजा नहीं मिलती है। इसीलिए इस भारत में पवित्र भूमि में गैंग रेप, बलात्कार और नग्नता वाले जो कांड है, ये तुम्हारी वजह से हो रहे हैं। तो सारा कसूर किस पे जाता है? हमारे मुख्यमंत्री, एमपी, एमएलओ पे जाता है। देखिए MODI और योगी पर, इनमें इतनी हिम्मत नहीं है कि ये जमीन पे लड़ाई लड़, लड़ सके। ये जमीन पे लड़ाई लड़ने के लिए आज भी योद्धा हम ही हैं। एक बार धर्म को साइड में रख दे और भारत को बचाने निकल जाए, ये जन सैलाब ऐसा उठेगा कि तुमको जो है अपने अंदर संभालेगा। एक बार संविधान चेंज करके तो देखो।
नमस्कार, मैं ब्यूटी गिरी और आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. अभी हमारे साथ मौजूद हैं बहुजन शेरनी। संविधान बदलने की बात की जा रही है, क्या कहेंगी?
देखिए, मनुस्मृति जो है हजारों सालों से जो है चल रही है, ठीक है। तो वो जो है संविधान तो ये आ, बाबा साहब ने जब संविधान आ, बनाया तब भी उनकी आँखों में आँसू थे कि भाई ये जो है कहीं इनकी नीयत जो है संविधान को लागू करने की नहीं है। तो हमारे बहुजन समाज की, हमारे बहुजन एमपी एमएलएज की भी ये जो है कमी रही है कि आज जो है हमारे पूर्वजों ने जो हमें धरोहर दे के गए हैं संविधान, उसमें जो है एक तो बदलाव किए जा रहे हैं और अब तो 15 अगस्त पर जो ये इस तरीके की बात चल रही है कि संविधान को ही बदल देंगे, तो मैं कहती हूँ एक बार बदल ही दे, शोषण हो जाए अच्छी तरीके से, ताकि ये S C S T O B C minority के तलवार लेके खड़े हो जाए और इनका जो है मनुस्मृति का और मनुवादियों का नाश ही कर डालें। तो मैं कहती हूँ एक बार शोषण पूरी अच्छे, अच्छे से हो ही जाना चाहिए, तभी ये जो है पूरी तरीके से जो है जागरूक होंगे और ऐसा जो है सैलाब आएगा कि मनुस्मृति जो है जो बाबा साहब ने जलाई थी उस मनुस्मृति की जड़ें ही जल जाएँगी, मनुवादी ही जल जाएँगे उसमें। तो बाकी जो है आपको मैं बता दूँ,
मतलब आप बहुत नाराज दिख रही हैं कि इस पर किसी ने कुछ बोला क्यों नहीं?
देखिए अपने स्वार्थ के कारण एमपी एमएलए हमारे संसद में कितने सारे एमपी बैठे हुए हैं, लेकिन उसके बावजूद भी सेंगोल को जो स्थापित किया गया, उस राजदंड को स्थापित किया गया, बाबा साहब की फोटो को हटाया गया और इनके फिर भी जू नहीं रेंगती है। ये आरक्षण इनको साढ़े बाईस परसेंट दिया किसने, ये बताओ। अगर बाबा साहब ना होते, साहू जी महाराज ना होते, ज्योतिबा फुले ना होते, तो इनकी औकात थी? इनको तो जो है चप्पल पहनने की भी इनकी औकात नहीं थी। तो ये सब भूल गए हैं। उस आरक्षण से जो है मलाई बस राज कर रहे हैं, लेकिन ये नहीं पता कि 2024 में अगर ये आरएसएस मनुवादी दोबारा आ जाते हैं तो तुम्हें वही जो है हांडी और जो है पीछे झाड़ू और बिना चप्पल के चलना पड़ेगा, ठीक है। ये वो दिन भूल गए हैं जब इनकी औरतों को उठा के जो है जैसे मणिपुर में एक पुलिस सिपाही की जो है औरत को उठा के और नग्न घुमाया गया और सिपाही जो है देश की सेवा कर, कर पाया, लेकिन अपनी पत्नी की नहीं कर पाया। यही हाल इन M P M L O का भी होने वाला है। तो इसी ये इतनी बात कहने की हिम्मत इन्हीं के स्वार्थों की वजह से कर रहे हैं और कोई कारण नहीं है। बाकी बाकी नेताओं पर नेताओं पर हम आश्रित नहीं हैं। नीचे अगर आप जाएंगे जमीनी स्तर पर, एक एक जगह जो है ज्योतिबा फूले, सावित्रीबाई फूले, बाबा साहब अंबेडकर की विचारधारा जो है चारों तरफ आग की तरह फैल रही है। एक बार संविधान चेंज करके तो देखो, ये जन सैलाब ऐसा उठेगा कि तुमको जो है अपने अंदर समा लेगा। तो इतना आसान नहीं है संविधान को जो है बदलना।
मोनू मानेसर और बिट्टू बजरंगी के बारे में क्या कहेंगे?
देखिए, क्या कहना है, ये तो इतिहास गवाह है। आप INDIA गेट पे जाएंगे, सबसे ज़्यादा जो है आज़ादी की लड़ाई में मरने वाले मुस्लिम हैं, ओबीसी हैं, आप आप एससी एसटी हैं। कहाँ है ये स्वर्ण जाति के? कहीं भी नहीं है। आज आप उसी इतिहास को आप नूह मेवात में देखिएगा, दो दो बैकवर्ड के हैं, मोनू यादव और बिट्टू पांचाल, बिट्टू लोहार, यानी ओबीसी ही लड़ मर रहा है। मंडल कमीशन की भी अगर आप रिपोर्ट अलग उठा के देखेंगे तब भी सबसे ज़्यादा जो है ओबीसी ही मरा था। तो ये तो जो है इनमें इतनी हिम्मत नहीं है कि ये ज़मीन पे लड़ाई लड़ लड़ सके। ये ज़मीन पे लड़ाई लड़ने के लिए आज भी योद्धा हम ही हैं, S C S T OBC minority ही है। बस हमने रास्ता गलत पकड़ा हुआ है। हम धर्म की लड़ाई ना लड़कर अगर हम देश की लड़ाई लड़े, अगर हम भारत के लिए लड़ाई लड़े, अगर ये युवा जो है एक बार धर्म को साइड में रख दे और भारत को बचाने निकल जाए, संविधान को बचाने निकल जाए, तो मैं कहूँगी ये मनुवादी जो इनको भड़का रहे हैं, जो कुर्सियों पर एसी रूम में बैठे हुए हैं, सारे भारत के संपत्ति को लेकर भाग रहे हैं लोग, ये सब रुक जाएंगे जिस दिन जिस दिन ये सही रास्ते पर S C S T O B C minority के लोग चलने लगेंगे।
लेकिन जब तक आपको पता नहीं था बिट्टू बजरंगी और मोनू मानेसर का कि वो ओबीसी में आते हैं, तब तक आप उनको विरोध कर रही थी और गिरफ्तार करने की मांग कर रही थी। अभी पता चलते ही आप उनको भाई बना लिया आपने।
देखिए, मेरी पहली जो बाइट थी, सुनिए सुनिए, जो मेरी पहली बाइट थी, मैंने उन्हें कहा था ना तो मैं बिट्टू बजरंगी के लिए कुछ कहूंगी, ना मोनू मानेसर के लिए कुछ कहूंगी, मैं उस संगठन के लिए कहूंगी जो रोज नए मोनू यादव पैदा कर रही है और बिट्टू बजरंगी पैदा कर रही है।
गलत तो हमेशा गलत होता है ना।
तो उस टाइम भी मेरी स्टेटमेंट यही थी कि मुझे जड़ तक जाना है, ये ये कौन पैदा कर रहा है जो धर्म के नाम पर कट्टरता फैला रहा है, जो धर्म के नाम पर मारकाट मचा रहा है, जो जो है मणिपुर में हिंसा का जो है हिंसा का रूप ले रहा है, कौन है ये? उन संगठनों को और उन दिमागी दिमाग जो चाणक्य नीति चला रहे हैं उनको जो है सजा मिलनी चाहिए। बिट्टू मानेसर, बिट्टू बजरंगी और मोनू मानेसर को नहीं मिलनी चाहिए। मैं तो तब भी कह रही थी ये तो बेचारे जो हैं यूज करे गए हैं, प्यादे की तरह हैं ये, और कुछ भी नहीं है।
लेकिन तमाम लोगों ने कहा है कि इन, इन्होंने दंगा भड़काया है, मोनू मानेसर और बिट्टू बजरंगी जो है ये सूत्रधार रहे हैं उसके, तो इन्हें सजा मिलनी चाहिए।
देखिए, जब राजीव गांधी को एक महिला ने जो है बम, मानव बम करके जो है उड़ाया था, तो आप क्या कहेंगी कि वो महिला आतंकवादी थी क्या? नहीं, उस महिला की मजबूरी का फायदा उठाया गया था, उसको जो है मानव बम बनाया गया था। दिमाग किसका था? ये मानव बम बना कौन रहा है? जब तक इसकी जड़ को आप सॉल्व नहीं करोगे तब तक इस देश से धर्म, धार्मिक कट्टरता नहीं जाएगी और धार्मिक जो है मारकाट खत्म नहीं होगी।
हम्म। अच्छा, जौनपुर में जिस तरीके से एक नाबालिग लड़की को किडनैप कर लिया गया, उसके बारे में क्या कहेंगे आप?
मैंने क्या कहा है? अगर ये मनुवादी भेदभाव इतना कर रहे हैं, महिलाओं को समझाना पड़ेगा। जब रावण, रावण ने सिर्फ किडनैप किया तो तो उसकी लंका की भी बुलडोजर चला दिया, उसकी हत्या भी कर दी और जो है सारे भाई सारे परिवार मार दिया। और उसके बाद हर साल हजारों सालों से रावण, कुंभकर्ण, मेघनाथ सबको जलाया जा रहा है। वो तालिबानी जो कानून है वो आज क्यों नहीं नजर आ रहा? जब किडनैप नहीं गैंगरेप कर रहे हैं, जब किडनैप नहीं नंगा घुमा रहे हैं, तब वो तालिबानी जो है सर कानून वो आज क्यों नहीं लागू हो रहा? रावण ने किडनैप करके इतना बड़ा पाप कर दिया, यार रावण इस भारत का मूल निवासी था, इसीलिए उसको इतनी तगड़ी सजा मिली। और ये जो तुम जो नग्न घुमा रहे हो, जो गैंग रेप करते हो, ये तुम जो है स्वर्णवादी लोग हो, तुम मनुवादी लोग हो, इसीलिए तुम्हें कोई सजा नहीं मिलती है। इसीलिए इस भारत में पवित्र भूमि में गैंगरेप, बलात्कार और नग्नता वाले जो कांड है ये तुम्हारी वजह से हो रहे हैं। मैं ये चैलेंज करती हूँ।
तमाम तमाम लोग जो हैं,
और ये MODI जी पर देखिए, MODI और योगी पर उसका गला देखा आपने वीडियो में, उस लड़की का, जौनपुर की लड़की का, बिल्कुल ग, ग, इस पे घाव है पूरा, उसको गला दबा के कैसे क्या मारा गया है। उसकी हालत देखिए, बोल नहीं पा रही है। उसकी आंखें देखिए लड़-, जौनपुर की लड़की की, बिल्कुल लाल और रखे, बिल्कुल लाल। निर्दयी लोग हैं और ऐसे ही निर्दयता, निर्दयता से कांड होते रहेंगे जब तक संविधान को नहीं बचाओगे, बाबा साहब के संविधान को नहीं बचाओगे, जब तक ये एमपी एमएलए जो साढ़े बाईस परसेंट लेकर और ओबीसी के जो एमएलए हैं जो सिर्फ स्वार्थ की राजनीति कर रहे हैं, इनको अगर हम घेराव नहीं करेंगे तब तक ये जो दस परसेंट लोग हैं ये हमारा इसी प्रकार से शोषण करते रहेंगे।
तो इसमें गलती किसकी है? अगर 10% वाले आप 90% वालों पर राज कर रहे हैं तो गलती किसकी है?
देखिए, गलती मैंने आपको बता दिया कि हमारे पूर्वजों के मिशन को किसने खत्म किया, हमारे नेताओं ने खत्म किया और सामाजिक और सामाजिक संगठनों ने करा।
बहुजन जागरूक नहीं है।
अगर बहुजन, बहुजन, बहुजनों की सरकार आई थी, कहाँ उनका मीडिया? हर घर में टीवी जो है अपनी बात दिखा रहा है, हमारी बात क्यों नहीं दिख रहा? क्यों नहीं हर घर में सावित्रीबाई फूले है? क्यों नहीं हर घर में ज्योतिबा फूले है? क्यों नहीं हर घर में फूलन देवी है? क्यों नहीं हर घर में शाहू जी महाराज है? क्यों नहीं रामास्वामी पेरियार ने जितना संघर्ष किया? क्यों नहीं जो है सर छोटू राम है? और क्यों नहीं बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जो है घर घर में है? किसी स्कूल में संविधान नहीं पढ़ाया जाता है।
एक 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 सवाल बताइए, योगी की सरकार अब आई है यूपी में, उसके पहले जो है बहुजनों की ही सरकार थी। यू बिहार में देखा जाए तो कई सालों से नीतीश और योगी हैं, बहुजन ही हैं, तो इन लोगों ने क्या किया है, बहुजनों के लिए कुछ किया है?
मैं क्या कह रही हूँ आपको, मैं यही तो बात कह रही हूँ। तो सारा कसूर किस पे जाता है? हमारे मुख्यमंत्री, एमपी, एमएलओ पे जाता है, जिन्होंने सत्ता में आते ही जो है मिशन नहीं चलाया, मिशन को मार डाला। सामाजिक संगठनों पे जाते हैं कि वो सामाजिक संगठन नेताओं के साथ जुड़ के या क्या बिजनेस करने लग गए, या अय्याशी करने लग गए, या जो है शराब में लीन हो गए। तो यही कारण है जिसकी वजह से आज जो है हम फूलन देवी से भी बदतर जिंदगी पर अब व्यतीत करने पर मजबूर हो गए।
आपने सुना किस तरीके से जो है इन्होंने साफ तौर पर बताया कि अगर सत्ता में आते हैं लेकिन अपनी ही कम्युनिटी के लिए काम नहीं करते हैं तो गलती एमपी एमएलए की है और उनकी नहीं जिन पर शोषण हो रहा है और जिन जो शोषण कर रहे हैं, क्योंकि जो आ रहे हैं काम करने जनता से वोट लेकर, उन्हें ज़रूरी है उन्हें वो काम करें। पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिए। कैमरामैन आशीष के साथ ब्यूटी गिरी, JANHit AWAZ.